आइए अब एक नज़र डालें कृषि के विविधीकरण पर। जब हम बात कृषि के विविधीकरण की करते हैं तो इसको हम दो भागों में बांट कर देखते हैं। एक तो फसल के उत्पादन का विविधीकरण और दूसरा गैर कृषि यानी कृषि क्षेत्रों से हटकर, यानी कि श्रम को कृषि से हटाकर कहीं और लगाना, जैसे हम कह सकते हैं पशुपालन करना, मछली पालन करना, या इसके अलावा हम मुर्गी पालन या इस तरह के अन्य कई व्यवसाय भी कर सकते हैं। तो ये सारे जो क्षेत्र होते हैं वो कृषि के विविधीकरण के अंतर्गत आते हैं। एक तो कृषि के विविधीकरण से जो समय समय पर आर्थिक जो जोखिम होता है वो कम हो जाता है, और दूसरी बात यह है कि ग्रामीण जनसंख्या जो है वो उत्पादक कार्यों में लगातार लगे रहती है, उसको उत्पादन का कार्य चलता रहता है, तो उनको रोजगार के अवसर भी पर्याप्त मात्रा में प्राप्त होते हैं। इसी के अंतर्गत हम सबसे पहले देखते हैं पशुपालन की। तो पशुपालन कई तरह के ऐसे पशु होते हैं जिनसे हम जिनका पालन करके हम रोजगार की प्राप्ति कर सकते हैं। ज़्यादातर देखा जाए तो जो छोटे सीमांत कृषक जो होते हैं या कम आय वर्ग के जो लोग होते हैं उनके द्वारा अगर ये सब काम किया जाता है तो देखते हैं हम कि ग्रामीण जनसंख्या की एक बहुत बड़ी आबादी को इसके द्वारा रोजगार की प्राप्ति होती है। इसके अंतर्गत पशुपालन में जो ग्रामीण जनसंख्या होती है वो चमड़े या ऊन का व्यवसाय करने के लिए, जैसे भेड़ों का पालन करना। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं पशुपालन के अंतर्गत कि गाय, भैंस, बकरियों को पालना। कई बार दूध की उत्पादकता के लिए गाय भैंसों का पालन भी बड़े स्तर पर और छोटे स्तर पर दोनों तरीके से किया जाता है। तो ये जो दुग्ध व्यवसाय है वो भी पशुपालन के अंतर्गत आता है। साथ में हम इसी के अंतर्गत देखते हैं कि बतख, मुर्गी, इस तरह के पशु पक्षियों का पालन किया जाता है। सरकार प्रयास करती है कि इस तरह के जो छोटे पशुपालन संबंधी व्यवसाय हैं उनको बढ़ावा दिया जाए। और इस पर अगर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि पशुपालन के क्षेत्र में देश के लगभग सात करोड़ से अधिक छोटे और सीमांत कृषक और भूमिहीन कृषक जो है वो इस कार्य में लगे हुए हैं। इसी तरह अगर हम बात करें मछली पालन की तो हम यहाँ देखते हैं कि मछली पालन का जो कार्य है वो भी छोटे सीमांत कृषक या भूमिहीन जो लोग हैं गांव के उनके लिए रोजगार प्राप्ति का एक बहुत अच्छा स्रोत है। मछली पालन का जो व्यवसाय है उसको प्रोत्साहित करने के लिए सरकार ने सरकार सब्सिडी की भी व्यवस्था करती है। अब ये जो व्यवसाय है मछली पालन का वो केवल आर्थिक रूप से ही नहीं बल्कि भोजन में भी हम मछली का प्रयोग करते हैं, तो कई दृष्टिकोण से काफ़ी सार्थक सिद्ध हुआ है। अब अगर मछली पालन के देखें कि भारत के आर्थिक विकास में इसका क्या योगदान मिलता है, तो यहाँ हम देखते हैं कि भारत के कुल सकल घरेलू उत्पाद में लगभग एक दशमलव चार प्रतिशत जो हिस्सा है वो मत्स्य पालन के क्षेत्र से प्राप्त होता है।
दूसरा, हम यहाँ पे बागवानी पर एक नज़र डालें जो कि कृषि के विविधीकरण का एक हिस्सा है, तो इसके अंतर्गत हम कई प्रकार की फसलों के साथ साथ इसके अतिरिक्त कुछ मसालों का उत्पादन, औषधियों का उत्पादन, फूल का उत्पादन, तो ये जो खाद्य पदार्थ जो कृषि से हम जिनका उत्पादन करते हैं उनके उनसे हटके बहुत सारी ऐसी चीज़ें आती हैं जिनका उत्पादन कृषि विविधीकरण के अंतर्गत बाग बागवानी के द्वारा किया जाता है। यहाँ बागवानी में हम देखते हैं कि ये इनके द्वारा जो प्रोडक्ट जिनका हम उत्पादन करते हैं, एक तो ये रोजगार प्रदान करने में बहुत सहायता करते हैं और इनकी क्वालिटी इतनी अच्छी होती है हमारे देश में कि जैसे मसाले हैं और बहुत सारे ऐसे खाद्य पदार्थ जिनका हम निर्यात करते हैं दूसरे देशों में, तो इससे हमको विदेशी मुद्रा भी प्राप्त होती है। तो कुल मिलाकर ये एक तो किसानों की आर्थिक दशा को सबल बनाते हैं, अच्छा बनाते हैं और गांव के जो लोग हैं, छोटे जो कृषक वर्ग है और साथ में बहुत सारे लोग जो अपने लिए स्वयं के लिए रोजगार का चयन करना चाहते हैं, उनके आजीविका के लिए भी बहुत अच्छा साधन माना जाता है। तो इस प्रकार कृषि के विविधीकरण से जहां एक और आर्थिक विकास को भी बल मिला है, वहीं दूसरी ओर हमने देखा कि जहां लोग सामयिक बेरोजगारी से परेशान थे, कृषि जो थी वो पूरे वर्ष भर नहीं की जा सकती थी, तो अतिरिक्त कृषि के साथ जो जिन अतिरिक्त व्यवसायों को जोड़ा गया उससे काफ़ी सहायता प्राप्त हुई। अब अगर हम बात करें कि कृषि के विविधीकरण के अंतर्गत ये जो मछली पालन की बात हम करते हैं, पशुपालन की बात करते हैं या बागवानी की बात करते हैं, ऐसे कई कार्य होते हैं जो कृषि के साथ साथ जोड़े जा सकते हैं विविधीकरण के अंतर्गत। तो इनमें समस्याएं क्या आती हैं? तो समस्याओं की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आर्थिक समस्या आती है। चाहे हम विविधीकरण के अंतर्गत अतिरिक्त फसलों का उत्पादन करें, पशुपालन करें या फिर मछली पालन करें, तो उसमें धन की आवश्यकता होती है। हालांकि सरकार इन सभी चीज़ों के लिए सब्सिडी प्रदान करने का कार्य करती है, फिर भी इसको अगर अच्छे पैमाने पर, बड़े पैमाने पर करना है तो काफ़ी पूंजी की आवश्यकता होती है। अब ये जो कार्य है ये सीमांत कृषक, भूमिहीन कृषक और जो बेरोजगार जनसंख्या है उनके दृष्टिकोण से इसको हम बताते हैं कि ये महत्वपूर्ण है। तो उनके पास इतनी पूंजी, इतने धन की व्यवस्था किस प्रकार हो पाए, ये एक समस्या बन जाती है। दूसरी इसकी समस्या हम देखते हैं कि प्रशिक्षण का अभाव है। प्रत्येक क्षेत्र में, चाहे बागवानी की बात करें, पशुपालन की बात करें, मछली पालन की बात करें, कहीं ना कहीं प्रशिक्षित व्यक्तियों की ज़रूरत पड़ती है, तो लोगों को प्रशिक्षण नहीं मिल पाता है। इसलिए कई बार ये जो लोग हैं इस नए रोजगार में आने में डरते हैं या फिर वो प्रारंभ कर भी लेते हैं तो उनको बीच में छोड़ना पड़ जाता है।
तीसरी एक समस्या आती है जलवायु संबंधी। जैसे हमने कि कृषि के बारे में भी जाना था कि भारतीय कृषि जो है वो मानसून का जुआ है। वर्षा जो है वो कभी समय से पहले हो जाती है, कभी जब होना चाहिए तब तक वो हुई नहीं रहती है। तो ऐसी बहुत सी समस्याएँ जलवायु संबंधी आती हैं। तो जिस प्रकार वो कृषि को प्रभावित करती है, वैसे ही जलवायु संबंधी ये सारी समस्याएँ समस्याएँ जो है वो कृषि के अतिरिक्त जब हम विविधीकरण की बात करते हैं तो उसको भी प्रभावित करती है। एक और बड़ी समस्या हम यहाँ पर देखते हैं कि शासन की उदासीनता। अपने स्तर पर सरकार प्रयास करती है कि कृषि का विविधीकरण किया जा सके, अन्य जो अतिरिक्त उद्योग है छोटे-मोटे उनको बढ़ावा दिया जा सके, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इनकी नीतियाँ इतनी कठोर होती है, नियम और शर्तें इतने जटिल होते हैं कि लोग बहुत जल्दी से उन रोजगार को अपनाना नहीं चाहते हैं। साथ ही एक समस्या ये भी देखने को मिलती है कि संसाधनों की अपर्याप्तता है। आ, हमेशा केवल पूंजी या धन एकत्र कर लेने से भी किसी कार्य को चालू नहीं किया जा सकता। जैसे कि पहले भी देखा था कि भूमि, श्रम, संगठन और एक साहसी का होना, ये सब ऐसे महत्वपूर्ण साधन होते हैं कि इनमें से किसी एक के अभाव में भी कृषि का कार्य संपन्न हो ही नहीं सकता है। तो ठीक उसी तरह अन्य जो कार्य होते हैं कृषि से रिलेटेड, वो भी इन साधनों के अभाव में संपन्न नहीं हो सकते हैं। बच्चों, आपने देखा कि विविधीकरण के अंतर्गत कृषि और उसके साथ जुड़े हुए अन्य जो, अन्य जो क्षेत्र हैं उनको बढ़ावा देने के लिए, उनके विकास के लिए किस प्रकार सतत प्रयत्न किए जाते रहे हैं। अब हम जानेंगे कि इस विविधीकरण संबंधी जो विकास कार्य हैं उस संबंध में सरकार ने कौन-कौन सी नीति अपनाई है या इस दिशा में विकास के लिए सरकार के द्वारा कौन-कौन से प्रयास किए गए हैं। तो इसके अंतर्गत हम सबसे पहले देखेंगे उत्तर पूर्वी क्षेत्र में बागवानी के समन्वित विकास हेतु एक तकनीकी मिशन का आरंभ किया गया और आइए देखते हैं कि कौन-कौन से कार्य इसके अंतर्गत किए गए। तो सबसे पहले इसमें अनुसंधान कार्य करना, कृषि और उससे संबंधित जो अन्य क्षेत्र हैं उसके विकास के लिए कुछ अनुसंधान कार्य को प्रोत्साहित किया गया। दूसरा, इसमें उत्पादकता के विस्तार और विकास के लिए कि किस प्रकार कृषि और उसके विविधीकरण के जो क्षेत्र है, जैसे हमने देखा कि मछली पालन है, पशु पालन है, इन सब क्षेत्रों का में जो उत्पादन का जो स्तर है उसको कैसे बढ़ाया जाए, इस क्षेत्र पर के व्यापक प्रयास किए गए। साथ में इसके अंतर्गत कटाई के पश्चात जो फसल प्रबंधन है, सिर्फ कृषि क्षेत्र की अगर हम बात करें तो एक हमने पहले भी देखा कि भंडारण की जो समस्या है वो एक बहुत बड़ी समस्या आती है। तो कटाई के पश्चात भंडारण के लिए क्या व्यापक प्रयास किए जाए, क्या सुधार किए जाए जिससे जो फसल है उसको आसानी से उसका विपणन किया जा सके, बाजारों तक उसको पहुंचाया जा सके और वो जो भंडारित की गई जो फसल होती है उसको किस प्रकार प्राकृतिक आपदाओं से बचाया जा सके।
साथ में इसके अंतर्गत कृषि के तीव्र विकास के लिए भी कुछ अनुसंधान किए गए, प्रयास किया गया कि यांत्रिक कृषि द्वारा कृषि में तकनीकी विकास करके, रासायनिक खाद, अच्छी किस्म के बीजों का प्रयोग करके और ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं जिसके माध्यम से कृषि क्षेत्र में विकास के व्यापक प्रयास किए गए। दूसरा यहाँ पर देखा गया कि राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना को कार्यान्वित करना। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना के अंतर्गत क्या-क्या किया गया? इसमें खाद्य फसलें, तिलहन, दलहन, इन सभी फसलों का ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन हो सके और दूसरी बात इनकी जो किस्म है उत्पादन की उनमें सुधार लाया जाए, अच्छी किस्म के दलहन और तिलहन का उत्पादन किया जाए, इस दिशा में कार्य किया गया। और यहाँ पर एक बात जान लेना ये भी जरूरी है कि इस योजना के अंतर्गत छोटे और सीमांत किसानों को सरकार के द्वारा लगभग 50% तक की आर्थिक सहायता भी दी गई। अगला हम यहाँ पे देखते हैं कि कपास के तकनीकी मिशन की कार्यवाही। कपास जो कि कपड़ा उत्पादन के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता रहा, इस क्षेत्र में व्यापक विकास के प्रयास किए गए और इसके अंतर्गत उत्पादन हेतु सरकार ने सहायता दी है कि कपास के उत्पादन को बढ़ाया जाए, इसके लिए आर्थिक सहायता दी गई। दूसरा हमने इसमें देखा कि उत्पादन का विस्तार किया जाए, कपास का जो उत्पादन है उसको और अधिक बढ़ाया जाए, इसके लिए प्रयास किए गए। साथ में बाजार की खोज की जाए कि कपास के लिए एक आ, सही बाजार मिल पाए जहां पर उसके विपणन की व्यवस्था हो सके, उसके विक्रय की व्यवस्था हो सके, आ, तो इस क्षेत्र में कार्य किया गया। और साथ ही साथ इसमें उत्पादन इकाइयों के आधुनिकीकरण का भी प्रयास किया गया। कपास के बाद जो उत्पादन होता है, कपास के द्वारा कपड़ों का जो उत्पादन होता है वो केवल हाथ से जो पहले सूत काट कर बनाया जाता था वहाँ तक सीमित न रहकर बल्कि उसमें यंत्रीकरण को प्रोत्साहित किया गया, बहुत सारे टेक्निक को उसमें इंट्रोड्यूस कराया गया। तो बहुत सारे ऐसे कार्य किए गए जिससे कपास की जो खेती है उसको व्यापक विस्तार मिले, बढ़ावा मिल सके उसको। साथ में पूंजी संबंधी आर्थिक सहायता का भी प्रावधान किया गया, क्योंकि हमने देखा कि विपणन के लिए कटी हुई जो फसल है उसको भंडारण करने के लिए और फिर उसको बाजार तक ले जाने के लिए पूंजी की भी आवश्यकता पड़ती है। तो इस दिशा में भी व्यापक कदम उठाए गए और इसके लिए सरकार ने कोल्ड स्टोरेज की सुविधा और आधुनिकीकरण, जो गोडाउन है उनका आधुनिकीकरण करना, इन सब सुविधाओं के लिए लगभग यहाँ पर 25% तक की आर्थिक सहायता का प्रावधान सरकार के द्वारा किया गया। अगला हम यहाँ पर देखते हैं कि बागवानी संबंधी विकास की जो आधारभूत संरचनाएं हैं, तो बागवानी संबंधी विकास के लिए यहाँ पर आ, फसल की कटाई के बाद उसकी देखरेख, उसके भंडारण और उसको ठीक ठाक अवस्था में बाजार तक पहुँचाने और साथ में उसको विक्रय योग्य बनाने और विक्रय करने तक के जो कार्य थे वहाँ तक के लिए जो भी आर्थिक सहायता हो सकती थी आ, उसको देने का प्रयास किया गया।
साथ में यहाँ पे ये भी देखा गया कि वाटर शेड विकास कोष का एक सृजन किया गया। यानी कि यहाँ पे ये देखा गया कि बहुत सी ऐसी फ़सलें हैं जो वर्षा पर आधारित है, जिनको बहुत अधिक पानी की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार के जो खेत है, इस प्रकार के जो फ़सल है, वहाँ पर वाटर शेड विकास का कार्यक्रम भी सरकार के द्वारा चलाया गया और इस तरह के जो कार्यक्रम पहले चलाए जाते रहे, उस पर आर्थिक सहायता भी साथ में दी गई। उसके बाद जब कृषि विपणन को सुदृढ़ बनाना इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य रहा। हमने पहले भी देखा कि विपणन की जो समस्या है वो कृषि उत्पादकता के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण समस्या बनकर आई। फ़सल अगर अच्छी हो भी जाती है तो भी अगर मार्केटिंग अच्छी नहीं की जाए तो कृषक जो होता है उसको अच्छा मूल्य बाज़ार का नहीं मिल पाता। तो ये प्रयास किया गया कि किस प्रकार एक विपणन की मार्केटिंग की अच्छी व्यवस्था की जाए फ़सलों के लिए। साथ में इसके अंतर्गत फ़सल बीमा योजना को लाया गया ताकि जो फ़सलें हैं वो अगर प्राकृतिक आपदा या अन्य किसी कारण से खराब हो जाती हैं तो बीमा अगर कराया गया है फ़सल का तो जो उत्पादन में जो राशि लगी हुई है कम से कम वो राशि किसानों को वापस मिल सके और किसान जो है उनको आर्थिक हानि से बचाया जा सके। ठीक इसी तरह बीज बैंक योजना अभी चलाई गई। बीज बैंक योजना में बीजों का लगभग सात से आठ प्रतिशत जो भाग है वो एक कोष के रूप में बीजों को एकत्र करके स्टॉक के रूप में सुरक्षित रखने का प्रयास किया गया। उसके साथ साथ सहकारी क्षेत्र में भी सुधार लाया गया। क्या क्या कार्य किए गए सहकारी क्षेत्र में सुधार के लिए? यहाँ पर एनसीडीसी एक्ट 1952 और साथ में replacement of the multi state cooperation society act 1984 को संशोधित किया गया। इन एक्ट्स में जो कमियाँ थी, जो त्रुटियाँ थी, उनको सुधार किया गया और संशोधित करके इस प्रकार उनको बनाया गया कि कृषि के क्षेत्र में चाहे वो उत्पादन से लेके विपणन से लेके विक्रय तक की सभी जो व्यवस्थाएँ उनको सुलभ बनाया जा सके। बच्चों, अब हम बात करते हैं जैविक खेती की। आपने आजकल सुपरमार्केट में, मॉल में कहीं भी आप शॉपिंग करने जाते हैं तो आप देखते हैं कि नॉर्मल जो फ़ूड होते हैं, नॉर्मल जो अनाज होते हैं उससे अतिरिक्त, उससे हटकर कुछ ऐसे पैकेट्स आपको देखने को मिलते हैं जिन पर लिखा रहता है ऑर्गेनिक फूड्स। तो ये क्या है ये ऑर्गेनिक फूड्स? और इनके रेट भी आप देखते होंगे कि सामान्य जो चीज़ें होती हैं इनसे ये थोड़े से महँगे होते हैं। और तो ये जो ऑर्गेनिक फूड्स हैं ये कोई नई बात नहीं है। जब मनुष्य ने खेती करना प्रारंभ किया तो उस समय वो ऑर्गेनिक खेती यानी कि जैविक खेती ही करता था, क्योंकि उस समय रासायनिक खाद, रासायनिक जो केमिकल्स आज यूज़ किए जाते हैं उनके बारे में किसी भी प्रकार का कोई नॉलेज नहीं था। प्रारंभ में जब हमने खेती करना शुरू किया तो उस समय पशुओं का जो गोबर हुआ करता था उससे जो खाद बनाई जाती थी, जो सड़े गले जो वनस्पतियां होती थी उसके द्वारा खाद बनाई जाती थी। तो वास्तव में इन जीवों के द्वारा जो खाद बनाई जाती थी और उनका उपयोग जब कृषि में किया जाता था, कृषि की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए किया जाता था, तो वही खेती जैविक खेती कहलाती थी। लेकिन जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती गई, उत्पादन कम होने लगा, या कहा जाए तो हरित क्रांति के आने के बाद इतना ज़्यादा रासायनिक खादों का प्रयोग किया जाने लगा, उर्वरकों का प्रयोग किया जाने लगा, उससे उत्पादकता तो बढ़ी, लेकिन इसके अपने आप में बहुत सारे दोष भी हुए और धीरे-धीरे लोग जैविक खेती को भूलते चले गए। अब जबकि खेतों में उत्पादन बहुत ज़्यादा होने लगा, लेकिन इसके कुछ दुष्परिणाम भी देखने को मिले। जब रासायनिक खादों का प्रयोग किया जाने लगा तो तो उनसे उत्पन्न जो फसलें होती थी, उनसे उत्पन्न जो फल, साग, सब्जियां होती हैं, उनमें इतनी अधिक मात्रा में रसायनों का प्रयोग किया जाता है कि वो कहीं ना कहीं हमारे शरीर को बहुत अधिक नुकसान पहुंचाते हैं। अब फिर ये हुआ कि धीरे-धीरे मनुष्य वापस लौटने लगा जैविक खेती की ओर, और अब एक ऐसी कंडीशन आ गई है जब हर व्यक्ति जो कृषक है वो जैविक खेती की ओर वापस लौटने लगा है। ऑर्गेनिक फूड एक तरह से आज के युग के लिए फैशन भी बन गया है। लोग ऑर्गेनिक फूड का प्रयोग करना चाहते हैं, वो स्वस्थ रहने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिक फल जो है, ऑर्गेनिक सब्जियां जो है और ऑर्गेनिक पद्धति से जो पैदा किए गए अनाज है उसकी ओर आकर्षित हो रहे हैं। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि जैविक खेती कोई नवीन अवधारणा नहीं है, बल्कि एक वही अवधारणा है जिसे हम कुछ साल पहले भूल चुके थे और अब समय के बदलने के साथ-साथ हम वापस जैविक खेती की ओर जा रहे हैं। तो जैविक खेती की जब हम बात करते हैं तो इसके बारे में कुछ बिंदुओं को जान लेना यहाँ पर जरूरी है। वास्तव में जैविक खेती दीर्घकालीन उपजाऊ शक्ति को बनाए रखता है। जब हम जैविक खेती करते हैं तो आगे हम पढ़ेंगे कि इसमें बहुत सारे दोष भी हैं, इसकी बहुत सारी हानियां भी हैं। ऐसा लगता है कि जैविक खेती में जो उत्पादन होता है वो परंपरागत खेती की अपेक्षा कम होता है, लेकिन जैविक खेती की अवधारणा दीर्घकाल के लिए है। लंबे समय तक हम जब जैविक खेती करते हैं तो धीरे-धीरे वो भूमि की जो उर्वरा शक्ति है उसको वो बढ़ाने लगता है। दूसरा हम यहाँ पर देखते हैं कि उच्च कोटि के पौष्टिक खादों का उत्पादन करता है। जाहिर सी बात है जब आप प्राकृतिक खाद का प्रयोग करेंगे तो उसके द्वारा हमें जो फसलें प्राप्त होंगी, जो फल, जो सब्जियां प्राप्त होंगी, उनमें जो पौष्टिक तत्व होते हैं वो रासायनिक खाद प्रयोग करके जो जिनका उत्पादन किया जाता है उसकी अपेक्षा वो काफ़ी अच्छे होते हैं। इसी तरह जैविक तकनीक के विकास के अंतर्गत क्या-क्या कार्य किए जा किए गए इस पे भी एक नज़र डालते हैं। तो इसमें जब हम जैविक खेती की बात करते हैं तो भूविज्ञान को इसके अंदर शामिल किया गया। ये देखा गया कि भूमि की किस्में कौन-कौन सी हैं, कम उत्पादक भूमि, अधिक उत्पादक भूमि और बिना उपजाऊ जो भूमि है, इस तरह से भूमि को कई वर्गों में वर्गीकृत किया गया। और फिर ये देखा गया कि किस प्रकार से भूमि की उर्वरा शक्ति को बढ़ाया जा सके, किस तरह की भूमि पर किस तरह की फसलों का उत्पादन किया जाए। तो ये सारी जो बातें थी वो भूविज्ञान के अंतर्गत उनके बारे में जाना गया। दूसरा यहाँ पे ये देखा गया कि फसल चक्र क्या रहे, किस फसल के बाद कौन सी फसल लगाई जाए जिससे एक तो फसल का उत्पादन अच्छा हो और दूसरा भूमि की जो उर्वरा शक्ति है वो बनी रहे। साथ में पशुपालन पर भी इसमें जोर दिया गया, क्योंकि हमने पहले भी देखा कि जैविक खेती की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर हम जिन खादों का प्रयोग करते हैं, जिन उर्वरा शक्ति बनाने के, बढ़ाने के लिए हम जिन पदार्थों का प्रयोग करते हैं वो पशुओं का जो गोबर है उसके द्वारा ही इन खादों का निर्माण हम करते हैं। तो पशुपालन को भी इस पे एक जोर दिया गया। और साथ में यहाँ पर कूड़ा का जो हमने अब अभी हम देख रहे हैं कि स्वच्छ भारत अभियान के तहत जो कचड़े हैं उनका संग्रहण किसी एक स्थान पर किया जाता है और उसके बाद उन संग्रहित कचड़ों से फिर खाद बनाया जाता है। आपने अपने आसपास भी सुना होगा और आपने देखा होगा कि कचड़े की एक गाड़ी भी आती है, मोर रायपुर स्वच्छ रायपुर के अंतर्गत इस योजना को चलाया जा रहा है। गीला कचरा हम अलग कर देते हैं, सूखा कचरा हम अलग कर देते हैं और दोनों ही तरह के कचड़े से अलग-अलग तरह के हम खाद बनाते हैं। तो एक ये एक प्रकार से ये स्वच्छता के लिए भी बहुत अच्छा है कि साफ सफाई भी हो जाती है और बहुत कम धनराशि में इन जो कूड़ा करकट है इनसे एक अच्छी जैविक खाद का निर्माण हम कर लेते हैं। तो ये सारे कार्य इसके अंतर्गत किए गए। साथ में यांत्रिक खेती को भी इसके अंतर्गत बढ़ावा दिया गया। ऐसे नहीं है कि हम पुराने जमाने में चले गए, जैविक खेती कर रहे हैं कर रहे हैं तो यंत्रों का प्रयोग नहीं किया जाए, बल्कि साथ में यहाँ पर जो पुराने पशुओं से प्राप्त जो खाद है उसके साथ-साथ यंत्रों का प्रयोग भी जब इसमें किया गया तो जैविक खेती को एक और अच्छा विकास और विस्तार मिला। अब अगर हम जैविक खेती के आंकड़ों पर एक नजर डालें तो हम देखते हैं यहाँ पर कि food and agriculture organisation F A O द्वारा जो 2003 में अनुसंधान किया गया, इस अनुसंधान के अनुसार जो आंकड़े प्राप्त हुए वो बताते हैं भारत में लगभग 1426 प्रमाणिक जो जैविक खेतियां हैं और उनसे उत्पादन लगभग 14,000 टन उत्पादन वर्ष भर में यहाँ पर प्राप्त होता है। अब अगर हम जैविक खेती संबंधी भ्रांतियों पर एक नज़र डालें, जब हम ऑर्गेनिक फसलों की बात करते हैं, जैविक खेती की बात करते हैं, तो हमारे मन में कुछ कंफ्यूजन, कुछ डाउट होते हैं कि इनसे कुछ क्या-क्या हानियां हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ऐसा लगता है कि रासायनिक खेती की तुलना में कम उत्पादन मिलता है। अक्सर हम ये सुनते हैं कि जैविक खेती में केवल प्राकृतिक खाद का ही प्रयोग किया जाता है, रसायन और उर्वरकों का प्रयोग नहीं किया जाता। और यही कारण है कि अगर जब हम जैविक खेती करते हैं तो प्रोडक्शन, उत्पादन कम होता है।
और रासायनिक उर्वरकों के माध्यम से जब खेती करते हैं तो उत्पादन अधिक होता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये भ्रांति है और ये गलत है। जैसे कि हमने देखा कि जैविक खेती है जो वो दीर्घकाल के लिए उपयोगी है। जब लंबे समय तक हम जैविक खेती करते रहते हैं तो धीरे-धीरे भूमि की जो उर्वरा शक्ति है वो बढ़ने लगती है और उसके बाद उत्पादन की जो मात्रा है वो भी बढ़ने लगती है। और लगभग रासायनिक खादों का के प्रयोग के द्वारा या परंपरागत खेती के द्वारा जो उत्पादन प्राप्त होता था, बिल्कुल उतना ही उत्पादन जैविक खेती से भी प्राप्त किया जा सकता है। दूसरा हम यहाँ पर देखते हैं कि जैविक खेती मितव्ययी नहीं होती। ऐसा माना जाता है कि जैविक खेती मितव्ययी नहीं होती है। इस पे जो उत्पादन होता है और उसका जो विक्रय होता है, इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है। किसान जो होता है वो बहुत कम लाभ प्राप्त करता है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये भी गलत है। लोग अपने स्वास्थ्य के प्रति काफ़ी जागरूक हैं। बढ़ती हुई बीमारियों के कारण लोग शुद्ध खाना पसंद करते हैं और मार्केट में भी अगर आप देखेंगे तो जैविक जो फूड है, ऑर्गेनिक जो फूड है, उनकी मांग पर्याप्त मात्रा में बनी हुई है। उसके बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि कूड़ा खाद का प्रयोग पर्याप्त नहीं है। ऐसा माना जाता है कि जब जैविक खेती की बात आती है तो केवल कूड़ा करकट से बनी हुई खाद का ही प्रयोग किया जाता है, लेकिन ये भ्रांति है, ये गलत है। कूड़ा करकट से को केवल यूज किया जा सके, उसका सही उपयोग किया जा सके, इसलिए उसको खाद निर्माण में शामिल किया गया। लेकिन इसके साथ-साथ गोबर और अन्य जो खाद है जिनका प्रयोग रासायनिक खेती या परंपरागत खेती के अंतर्गत किया जाता है, उनको भी इसके अंतर्गत शामिल किया जा सकता है। साथ ही साथ हमने देखा कि भले हम जैविक खेती कर रहे हैं, लेकिन यंत्रों का प्रयोग भी इसके अंतर्गत पर्याप्त रूप से किया जा सकता है। इसी तरह तीसरी एक भ्रांति है कि केवल बड़े किसानों को ही लाभ, क्योंकि हमने देखा कि मितव्ययी नहीं है, ऐसी भ्रांति बनी हुई है, तो लोगों को ये लगता है कि जो बड़े किसान हैं या जिनके पास पूंजी अधिक है वो तो इस तरह की खेती कर लेते हैं, लेकिन छोटे किसानों के लिए लाभप्रद नहीं है, क्योंकि इसमें जो डिफरेंस होता है फसलों के विक्रय मूल्य का और उत्पादन का वो कम होता है। लेकिन कहीं ना कहीं ये धारणा बिल्कुल गलत है। साथ ही रासायनिक उर्वरकों तथा कीटनाशक दवाइयों का अप्रयोग जैविक खेती है। जब हम जैविक खेती की बात करते हैं तो हमारे मन में एक ऐसी अवधारणा बन जाती है कि यहाँ पर केवल प्राकृतिक जो खाद है उसी का प्रयोग करना है, जो रासायनिक कीटनाशक है, रासायनिक जो खाद है उनका प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। लेकिन कहीं ना कहीं ये अवधारणा भी गलत है। हम प्राकृतिक खाद का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करने का प्रयास करते हैं जैविक खेती के अंतर्गत, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर कीटनाशकों का प्रयोग भी, भले वो रासायनिक रूप से बनाए गए हों, लेकिन उन कीटनाशकों का प्रयोग भी इसके अंतर्गत किया जा सकता है। कुल मिलाकर ये परंपरागत और जैविक दोनों का एक मिला-जुला रूप कहला सकती है।
अब अगर हम बात करें कि जैविक खेती के क्या-क्या लाभ हैं, कौन-कौन से इससे हमको लाभ प्राप्त होते हैं, तो सबसे पहली बात तो जैसे कि हमने जैविक खेती के अर्थ में ही जान लिया, इसके द्वारा हमको एक तो शुद्ध जो खाद्य पदार्थ है वो हमको प्राप्त होते हैं। जब परंपरागत तरीके से खेती की जाती है, जब रासायनिक खादों का प्रयोग किया जाता है, तो वो जो रसायन होते हैं, जो हानिकारक केमिकल होते हैं, वो फलों में, फसलों में, सब्जियों में चले जाते हैं और उसके बाद वो हमारे शरीर में चले जाते हैं, तो कहीं ना कहीं वो हमारे लिए बीमारी का घर बन जाते हैं। लेकिन जैविक खेती के द्वारा जिन पदार्थों का उत्पादन किया जाता है उनमें ये रासायनिक तत्व नहीं होते हैं, तो एक तो ये हमको लाभ मिलता है और दूसरा भूमि की उर्वरता बनी रहती है। लगातार लंबे समय तक रासायनिक खादों का, उर्वरकों का और जो बहुत सारी कीटनाशक दवाइयाँ हैं उनका जब हम खेत में छिड़काव करते हैं तो एक समय के बाद फिर भूमि की उर्वरा शक्ति कम होने लगती है, भूमि धीरे-धीरे बंजर होने लगती है। लेकिन जब हम जैविक खेती के द्वारा प्राकृतिक खाद का प्रयोग करते हैं तो समय के साथ-साथ जो भूमि की उर्वरा शक्ति है वो और अधिक बढ़ती है और ज़्यादा बढ़ने लगती है। ठीक इसी तरह जल भी सुरक्षित रहता है जैविक खेती से। हम देखते हैं कि जब रासायनिक खादों का हम प्रयोग करते हैं तो वहाँ पर जो खाद पदार्थ, खाद जो होते हैं वो बहकर या मट्टियाँ जो होती है खेतों की वो बहकर नदी नालों में चली जाती हैं और फिर जो रसायन होते हैं जिनका हमने छिड़काव किया है, जो कीटनाशक पदार्थ होते हैं जिनका हमने छिड़काव किया है, वो सब जल के साथ बहकर वो नदी नालों में चले जाते हैं और ये जो जल है वो पूरी तरीके से प्रदूषित हो जाता है। फिर उसी जल का प्रयोग हम घर के लिए करते हैं। आप गाँव में देखे होंगे तालाबों और नदियों का बहुत प्रयोग किया जाता है, पशु उसी जल को पीने के लिए प्रयोग करते हैं, तो कहीं ना कहीं उन सबके लिए हानिकारक होते हैं। ठीक इसी तरह स्वास्थ्य और सुरक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है जैविक खेती। ये हमने देख लिया कि रासायनिक खाद और बीज के प्रयोग द्वारा हम जिन फसलों का उत्पादन करते हैं वो बहुत हार्मफुल होते हैं, बहुत हानिकारक होते हैं हमारे शरीर के लिए। लेकिन जैविक ऑर्गेनिक फूड्स का हम जब प्रयोग करते हैं तो उनसे हमको पर्याप्त मात्रा में विटामिन, मिनरल सारी चीज़ें प्राप्त होती हैं। ठीक इसी तरह हवा, पर्यावरण की हम बात करें तो वो भी शुद्ध रहती है ऑर्गेनिक फसलों के जब हम ऑर्गेनिक खेती करते हैं, क्योंकि रासायनिक जो केमिकल होते हैं उनका जब हम छिड़काव करते हैं, कीटनाशक पदार्थों का जब हम छिड़काव करते हैं तो वो सारी चीज़ें जो होती है वो हवा में मिल जाती है और आसपास की जगह को वो प्रदूषित कर देती हैं, जबकि ऑर्गेनिक खेती में इस तरह की कठिनाइयाँ नहीं होती।
अब अगर हम एक नज़र डालें कि जैविक खाद की गुणवत्ता क्या है, तो जैविक खेती में हमने जितने भी लाभ देखे उन सभी को ओवरऑल हम मिलाकर कह सकते हैं कि ये सारी उसकी गुणवत्ता है। जैविक खेती के द्वारा जो उत्पन्न फल होती है, सब्जियां होती है, वो एक तो रसायनों से बिल्कुल रहित होती हैं, उनके अंदर किसी प्रकार के हानिकारक केमिकल, किसी प्रकार के हानिकारक तत्व नहीं मिले रहते हैं। ये जो हानिकारक तत्व होते हैं ये सब्जियों को, फलों को चाहे हम कितना भी पका लें, कहीं ना कहीं किसी रूप में ये हमारे शरीर में चले जाते हैं। लेकिन जैविक खेती एक खाद्य सुरक्षा का हम बोल सकते हैं कि दूसरा नाम है। इसके द्वारा खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता बनी रहती है और साथ में ये ज़्यादा से ज़्यादा पौष्टिक होते हैं। और अगर हम स्वाद की बात करें तो अगर आप कभी चाहें तो प्रैक्टिकली इसको ट्राई कर सकते हैं। रासायनिक खादों के द्वारा उत्पन्न जो फल फ्रूट सब्जियां होती हैं, अनाज होते हैं, उनके अपेक्षा जब हम ऑर्गेनिक फूड का प्रयोग करते हैं उनके स्वाद में भिन्नता होती है। अब हम इसकी हानियों पर भी एक नज़र डालें। हमने देखा कि शुरू से हम देख रहे हैं कि बहुत सारी चीज़ें, उनके बहुत सारे लाभ होते हैं, उनके अपने आप में बहुत सारी हानियाँ भी होती हैं। हानियों की बात करें तो सबसे पहली हानि या दोष हम ये कह सकते हैं कि हानि तो नहीं है, लेकिन एक दोष ये है कि ये महंगी होती हैं। उर्वरकों के द्वारा जब हम फसलों का उत्पादन करते हैं तो बहुत कम समय में फटाफट वो फसलें या फल या सब्जियां फटाफट जल्दी से बड़ी हो जाती हैं, उत्पादकता बहुत ज़्यादा होती है और जल्दी-जल्दी हम उनका मार्केटिंग करते हैं, विपणन करते हैं, बाजार में लाते हैं, उनसे अधिक मात्रा में अच्छा लाभ प्राप्त कर लेते हैं। हालांकि जो व्यक्ति उनका उपभोग करता है उनके लिए हानिकारक होती है। लेकिन जब जैविक खेती के माध्यम से इन्हीं फल और सब्जियों का उत्पादन किया जाता है तो बहुत धीरे-धीरे इनमें उत्पादकता होती है, उत्पादन की जो मात्रा होती है वो बहुत कम होती है। यही कारण है कि ये जो प्रोडक्ट होते हैं, ऑर्गेनिक जो प्रोडक्ट होते हैं, वो बाजार में काफ़ी महंगे दामों पर बिकते हैं। दूसरा हम ये कह सकते हैं कि इसकी एक हानि ये भी है कि इसमें श्रम की बहुत ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि यहाँ पर पशु पशुओं का पालना और उनसे फिर खाद बनाना और साथ में क्योंकि बहुत ज़्यादा रासायनिक पदार्थों का प्रयोग नहीं करना है, बहुत ज़्यादा यंत्रों का प्रयोग की भी ज़रूरत नहीं होती, तो कहीं ना कहीं श्रम की मात्रा यहाँ पर ज़्यादा लगानी पड़ती है। वैसे एक यहाँ पर ये भी प्रॉब्लम आती है कि पशुओं की खाद का हम प्रयोग करते हैं तो एक दिक्कत ये भी बनी रहती है कि उससे उस खाद में जो हानिकारक जैविक जो कीटाणु हैं उनके उत्पत्ति की संभावना बनी रहती है और इन कीटाणुओं के फलों और सब्जी में जाने और फिर मनुष्य के शरीर में जाने या बीमारी पैदा करने की संभावना भी बनी रहती है। ठीक इसी तरह परंपरागत की तुलना में अगर उत्पादकता की हम बात करें तो जैसे कि हमने देखा कि थोड़ी कम होती है, तो लगभग परंपरागत खेती की अपेक्षा अगर जैविक तरीके से खेती की जाती है तो लगभग 20% तक की उत्पादकता इसमें घट सकती है।
साथ में एक इसके बहुत बड़ी हानि ये भी है कि जब जैविक खेती करते हैं किसान तो इसमें जिन खादों का, जिन पशु खादों का जब प्रयोग करते हैं तो इससे कुछ ऐसे कीटाणु भी खेत में चले जाते हैं जो पूरी की पूरी फसल को नष्ट कर देते हैं। कई बार किसानों को अपनी पूरी फसल से हाथ धोना पड़ जाता है और, और पूरी की पूरी उनको हानि होती है। तो हमने देखा कि किस प्रकार ग्रामीण विकास का दूसरा नाम कृषि विकास है। हालांकि ग्रामीण विकास की हम बात कर रहे थे, लेकिन क्योंकि गांव और कृषि का आपस में सघन और प्रत्यक्ष संबंध है, बिना कृषि के हम गांव की कल्पना नहीं कर सकते। तो ग्रामीण विकास के अंतर्गत हमने जाना कि किस प्रकार हम कृषि से लेकर उन समस्त पहलुओं पर आर्थिक सुधार करेंगे जो कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष रूप से गांव से संबंधित है, तभी ग्रामीण विकास के सिद्धांत को हम सही सही समझ पाएंगे।